एक टाइम क्या होता है दोस्तों पर्फेक्ट लिखा आता है दीखे पर्फेक्ट लोकेशन है इसा जब लिखकर आता है अभी हमारे मोबाइल में पर्फेक्ट लोकेशन लिखकर आ चुका है इसका मतलब हमारा जो है दोस्तों सिगनल अभी मिल चुका है नमाशकार दोस्तों वर डिशन पर यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है दोस्तों आज के शुड़े में मैं आपको चिकाऊंगा अपने मोबाइल से डिस सेटिंग करना जिहां दोस्तों बिल्कुल सभी सुना है इससे पहले भी मैंने एक वीडियो डाला था एक एप्लिकेशन के बारे म इंस्टॉल कर रहे थे उस एप्लिकेशन ने बाद में पैसे मांगना शुरू कर दिया तो खेर शोड़िए उस बात को अभी दोस्तों मैं आपके लिए एक ऐसा एप्लिकेशन लेकर आ चुका हूं जिस एप्लिकेशन की मदद से आप बिल्कुल फ्री में अपना डीडी फ् होगे और आपको किसी को बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आप अपने बस एक मोबाइल की मदद से आप डीट कर पाओगे दोस्तों कौन सा एप्लिकेशन होगा वह सारी जानकारी में इस वीडियो में देने वाला हूं उससे पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अगर आपके पास टाइम है तो वीडियो को पूरा देखे उसके बाद ही आप सिखोगे कि अपने मोबाइल से भी आप डीश कैसी सेट कर सकते हो तो चलिए दोस्तों हम शुरुआत करते हैं और आप सतकी जानकारी के लिए बता दू अगर आप इस वीडियो को में आज कर देते हो और वीडियो के नीचे सस्क्राइब कर देतेे यो चैनल को और वीडियो के नीचे अची सी पहरी सी कमेंट करते में लिए तो आपको मिल सकता है हमारी वर्ड एडिशन पूट tort कि तरफ से हैट खटा बॉक्स बिलकुल फ्री में तो अब यह दिया नीचर बारें में जान करी दे रहा हूँ उस अप्लिकेशन का नाम ज़रूर लिग देना यह दोस्तों मैं आपको बताता हूँ अप्लिकेशन कवान सा है तो यहां प Guin Taiy необходимо साण्फ, अपना स्क्रीण रेकॉर्डर और इस application को play store से आपको install करना है कई order से install करने की जो रहतने का है order से अगर install करते हो तो बहुत सारी risk करेती है play store वाले जो application होते है वो secure होते है और आपको कोई problem उससे नहीं आता है तो play store वाला application हमने यहाँ पर install कर दिया और इसको okay करना है okay करने के बाद यह loading होगा loading होने के बाद कुछ समय के बाद यह जो है application open हो जाएगा अब यह application open होने के बाद यह continue बोल रहा है तो continue नहीं देना उसके बाद आपको क्या करना है ध्यान रखना है mobile का data और दुसरी जो बात है mobile का GPS यह दोनों आन रखना है यानि कि किसी mobile में GPS होता है किसी-किसी mobile में location नाम से रहता है और लेकिन mobile का data और GPS यानि कि location आपका on होना चाहिए तब यह क्या करेगा आपका जो proper location होता है उसको पकड़ लेता है फिर यह proper location पकड़ने के बाद आपका dish setting proper हो जाता है जब आपका यह on हो जाएगा दोस्तों तो आपको क्या करना है आपका जो mobile होता है आतमे उसको English 8 के आकार में इसको गुमा लेना है क्यों क्योंकि यह जो है एक trick होता है जो आपका location होता है वो बिल्कुल सही पकड़ लेता है देखिए ऐसे आपको इस mobile को इसे गुमाना है ऐसे गुमाने के बाद आपका जो mobile है आपके mobile के सभी sensor काम कर जाते है और उससे क्या होता है आपके mobile का जो compass sensor हो एक्टिव हो जाता है और उसके बाद आपका जो proper location है उस location को आपका mobile पकड़ लेता है बस इतना समझ में आ गया अब जब यह application open हो गया है तो इसमें आपको क्या करना है देखिए बहुत सारे option यहाँ पर नजर आ रहे है satellite finder level meter इस application के मदद से आप बहुत सारे काम कर सकते हो देखिए GPS compass भी इसमें आया है तो हमें क्या करना है हमें करना है डिस सेटिंग तो डिस सेटिंग करने के लिए हमें satellite finder के उपर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर हमारा इसने location एकदम परफेक्ट पकड़ लिया है अब आपको कौन सा satellite set करना है रही बात यहाँ पर तो नीचे देखिए यहाँ पर satellite के नाम आ रहा है तो इसको आप क्लिक करिजिए और क्लिक करने के बाद आपको जो भी satellite select करना है इसमें आपको उसको select करना होगा दिखे यहां पर दुनिया बरके सैटलेट हैं आपको जो भी सैटलेट सेलेक्ट करना है उसको बस आपको टिक मारक कर देना है तो यहां पे हमने दोस्तों G.Sat 15 के उपर क्लिक कर दिया है देखे यहां पर हम लिखते है G.Sat 15 तो यहां पर आप देख सकते हो जी सैट 15 यहाँ पर हम ढूंड लेते हैं तो देखें 93.5 इस्ट में आता है और जी सैट 15 हमने यानि की डीडी फ्रीडिश को हमने सेक्ट कर लिया है अब यह क्यों सेलेक्ट किया है क्योंकि जादा तोर लोग जो है इंडिया में डीडी फ्रीडिश ही यूज़ करते है मोबाइल पकड़ लेना है या फिर आप ऐसे भी मोबाइल को पकड़ सकते हो या फिर आप जो दोस्तों ऐसे भी मोबाइल को यहाँ पर पकड़ सकते हो लेकिन मैं आपको रिक्वेस्ट रोंगा कि आप डंडी के बिल्कुल बीच ओ बीच ऐसे मोबाइल को पकड़ लेना है अभी मिलने के बाद इसको हम अभी एप्लिकेशन को बंद करकर देंगे तो century recorder इसको हमारा बंद पाब आपका के काम है लोकिशन पका पकड़ लिया है उसके बाद तो आपको क्या करना है डिश को हल्कियात से उपर करना है ऐसे देखें जैसे मैं करना हूँ एसे उपर करना है या फिर ऐसे नीचे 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 करते जाना है आपको क्या है ऐसे ऐसे गुमाना मोबाइल से पता चल गया जब आपका परफेक्ट लोकेशन लिख कर आ गया क्या करता हूं आपको अपने डीश की तरफ यानि कि अपने टीवी स्क्रिंग के उपर लेकर चलता हूं और आपको दिखाता हूं कि मोबाइल से हमने अभी लोकेशन पकड़ लिया है और मोबाइल से लोकेशन पकड़ने के बाद जो सिगनल हमारा मोबाइल से मिल चुका है त चले दोस्तो चलते टीवी स्क्रींग के उपर आप देख पा रहे दोस्तो के लामारी यहां पे शुरू हो चुके अब मैं आपको सीगनल भी दिखा देता हूं दीखे दोस्तों यहां पे सीगनल मिल रहा है 77 स्ट्रेंद हमें के हापने ये सिगनल मिलता 85-86% तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया सिगनल हमें जब हमने मोबाइल से डिस सेट किया है तो मिल चुका है अगर आप भी मोबाइल से डिस सेटिंग करना चाहते हो तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा तभी ये पॉसिबल होगा तभी आप मोब इस सेटिंग कैसे कर पाओगे लेकिन जिन्हों ने वीडियो को आदा दूरा देखा है कार्ट चार्ट के देखा है उन्हें बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा और ऐसे ही लोग वीडियो के नीचे निचे निगेटिव कमेंड करेंगे तो दोस्तों आपको को इस वीडियो के नीचे कमेंड करना है कि हमने इस वीडियो में कौन से एप्लिकेशन के बारे में जानकरी दी है और हमने मोबाइल से डिस्ट करके कैसी दिखा है बागे दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा आप वीडियो के नीचे भी कमेंड करके बता सकते हो जो भी इस SETTA-Box प्री में जाएगा तो चलिए दोस्तों winner का नाम हम एक हपते बाद Guess तो आपको दोस्तों एक हपते बाद winner का नाम मिलने वाला है तो आपको वीडियो को लैक करके चैनल को को सस्क्राइब करना होगा ति भी आपको अगला वीडियो देखने को मिलेगा नहीं तो आपको नाम आएगा और आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने सेट अप बोक्स जीता था इसलिए आप चैनल को शरू ससक्राइब कर लिजे चले दोस्तों मैं आपको मिलता हूं अगले उड़ में तब तक के लिए जय हैं जय भारत